Hello friends, welcome back to my channel cook with Nazrana Nawab. और आज मैं बनाने जा रही हूँ ब्लैक करंट Ice cream. अगर आपको ये recipe पसंद आए फ्रेंड्स तो प्लीज़ मेरे recipe को लाइक ज़रूर कर दें। तो आइए फ्रेंड्स, हम सबसे पहले देख लेते हैं हमें क्या-क्या चाहिए। तो ये है फ्रेंड्स हमारा Ingredients: चीनी, Black grapes, bread crumbs, cornflour, milk maid यानी Condensed milk, Vanilla essence, दूध। ब्रेड क्रम्ब कैसे बनाते हैं फ्रेंड्स, साइड्स के एजेस को मैंने काट लिया है और उसे मिक्सी में हम ग्राइंड कर लेंगे। और आप देख सकते हैं हमारा ब्रेड क्रम्ब रेडी है। यहाँ पे फ्रेंड्स मैंने Grapes को पानी में भिगो के रखा था और यहाँ पे मैं वन कप मेज़र करके ले रही हूँ, वन फुल कप, और उसे हम जार में अच्छी तरह से ब्लेंड कर देंगे। और ब्लेंड करने के बाद आप देख सकते हैं फ्रेंड्स ये कुछ थिक कंसिस्टेंसी में आया है। और यहाँ पे मैं वन फोर्थ कप चीनी ले रही हूँ और हम इसे अच्छी तरह से पकाएंगे फ्रेंड्स। इसका कलर भी डीपर होगा और हमें इसे अच्छी तरह से चलाते रहना है। और इसमें आप देख रहे हैं फ्रेंड्स, साइड साइड में जो झाग बन रहा है उसे हमें निकालते रहना है। और जब पूरा झाग निकल जाएगा तो आपको पूरा पर्पलिश कलर मिल जाएगा। और आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का कंसिस्टेंसी चाहिए। यहाँ पे मैं हाफ़ लीटर दूध ले रही हूँ। हाफ़ लीटर दूध में फ्रेंड्स यहाँ पे मैं चार बड़े चम्मच Bread crumbs के लूँगी। और ये हमारा आखिरी चम्मच Bread crumbs का। और आप हम इसे चलाते रहेंगे फ्रेंड्स। दूध में एक अच्छा बॉयल आ जाना चाहिए, जैसा कि आप देख सकते हैं दूध अच्छी तरह से बॉयल हो चुका है। तो आइए फ्रेंड्स अब हम कॉर्नफ्लावर और पानी का एक घोल तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा पानी लिया है और एक चम्मच कॉर्नफ्लावर लिया है और हम उसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और जब आप इसमें डालें तो या तो आप गैस ऑफ कर लें या फिर एक हाथ से चलाते जाएं और डालें कॉर्नफ्लावर का मिक्सचर को। और अगर आपका दूध गाढ़ा ना हो फ्रेंड्स तो बाद में आप और ऐड कर सकते हैं, लेकिन इस टाइम पे ऐड ना करें, वेट करें दो तीन बॉयल आने तक। अगर गाढ़ा ना हो तब ऐड कर सकते हैं, लेकिन मेरा दूध इतना बॉयल हो चुका था फ्रेंड्स, अच्छी तरह से दो तीन बार बॉयल हो चुका था और इसमें वो थिकनेस भी आ चुका था। दूध अच्छी तरह से एकदम गाढ़ा हो चुका था फ्रेंड्स, इसलिए मैंने और कॉर्नफ्लावर ऐड नहीं किया। यहाँ पे मैंने दो तीन ड्रॉप्स Vanilla एसेंस का डाला है और उसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे।
और मिक्स करने के बाद यहाँ पे मैंने चार टेबल स्पून Condensed milk डाला था, यानी मिल्क मेड, और उसे भी हम अच्छी तरह से चला लेंगे फ्रेंड्स। और अभी हमें फ्लेम लो लो रखना है। और अब हम Black grapes को जो हमने चीनी में पकाया था वो ऐड करेंगे। और यहाँ पे कलर बहुत लाइट और एकदम प्यारा कलर आया था फ्रेंड्स, लेकिन पता नहीं चल रहा था, इसलिए मुझे फूड कलर ऐड करना पड़ा। ये बिल्कुल भी ऑप्शनल है, आप चाहें तो ऐड करें। और एक बॉयल आ जाने के बाद आप देख रहे हो फ्रेंड्स, Ice cream रेडी हो चुका है। और अब हम इसे एक कंटेनर में डाल देंगे रेफ्रिजरेट करने के लिए। फर्स्ट टाइम जब मैंने इसे फ्रीज़ में रखा फ्रेंड्स, तो मैंने इसके ऊपर कोई भी एल्युमिनियम फॉइल नहीं लगाया था और मैंने सिर्फ दो घंटे के लिए रखा था। जैसा कि आप देख सकते हो कि ये उतना जमा नहीं था, लेकिन ठीक था। और उसके बाद आप देख रहे हो ये ईज़िली एकदम अच्छी तरह से निकल रहा है फ्रेंड्स। Ice cream बहुत अच्छा बनेगा, इसकी मैं गारंटी देती हूँ। और उसे हम जार में एक बार अच्छी तरह से ब्लेंड कर लेंगे ताकि और स्मूथ टेक्सचर मिले हमें Ice cream का। तो ब्लेंड करने के बाद आप देख सकते हो बहुत ही स्मूथ कंसिस्टेंसी हो चुका है फ्रेंड्स, आपको देखने में भी पता चल ही रहा होगा। तो आइए अब हम इसे उसी कंटेनर में फिर से पोर कर देंगे। और इस बार फ्रेंड्स मैंने एल्युमिनियम फॉइल लगाया है ताकि Ice cream उतना ज़्यादा ना जमे। और हम इसे पाँच घंटे के लिए इस बार रेफ्रिजरेट करेंगे। अब पाँच घंटे के बाद आप देख सकते हैं फ्रेंड्स हमारा Ice cream रेडी है। मैंने आइस साइड वाले में रखा था फ्रेंड्स, और पाँच घंटा में ये बहुत अच्छा जम चुका था। Black grapes खाने के बहुत सारे बेनिफिट्स है फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने पहले वीडियो में बताया था Black grapes जूस recipe में, अगर आपने नहीं देखा है तो जल्दी से देख लीजिए। और आप देख सकते हो हमारा Ice cream रेडी है। तो आइए अब हम इसे सर्व कर लेते हैं जल्दी से। तो आप देख सकते हो और बहुत टेस्टी बना था फ्रेंड्स Ice cream, आप भी ज़रूर एक बार ट्राई करना। बहुत इजी सा recipe और घर में आसानी से बन जाएगा। तो हमारा Ice cream सर्व हो चुका है फ्रेंड्स। और अगर आपको ये recipe पसंद आया फ्रेंड्स तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर आप मेरे recipe पहली बार देख रहे हैं, आप इस वीडियो में नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे और जिन्होंने सब्सक्राइब कर दिया उनको thank you. इसी तरह की अच्छी अच्छी recipe मैं लाती रहूँगी फ्रेंड्स आप लोगों के लिए, और आप मेरे साथ बने रहें। Thank you for watching, stay tuned for my next recipe. Till then bye guys.